नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम Mayank Kumar और आज के सेशन में आपका स्वागत है। तो अब तक हमने बेसिक प्रॉपर्टी, एडवांस प्रॉपर्टी, ये चीज़ें हमने यहाँ पर पढ़ ली और लास्ट सेशन में साइन रूल और कोसाइन रूल भी हमने पढ़ लिए। अब हम स्टार्ट करने वाले हैं एक नया टॉपिक जो कि आपका triangle में होता है और वो होता है centre of triangle. तो triangle के कितने केंद्र होते हैं, किस किस तरीके के केंद्र होते हैं, ये हम अब पढ़ने वाले हैं। तो आज का जो सेशन स्टार्ट करेंगे वो हम करेंगे केंद्रक से, यानी कि centroid से। तो दोस्तों आज के सेशन को शुरू करने से पहले इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और सेशन आपको अच्छा लगे तो जाने से पहले एक लाइक जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों केंद्रक से स्टार्ट करते हैं। Centroid से हम यहाँ पर स्टार्ट करने वाले हैं। तो ये आपका centroid क्या होता है, क्या क्या इसकी प्रॉपर्टीज होती हैं, ये सारी चीजें आज हम यहाँ पर जानेंगे। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया केंद्रक। तो केंद्रक क्या होता है ये हम जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने बनाया एक triangle. ये triangle मैं यहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूं और इसी triangle में सारी चीजें हम यहाँ पर जान लेंगे। तो यहाँ पर मैंने triangle ड्रॉ कर दिया। अब ये triangle हमारा क्या हो गया, ए बी सी। केंद्रक को जानने से पहले इसमें एक और चीज होती है जो कि आपकी होती है median, यानी कि आपकी माध्यिका। तो माध्यिका क्या होती है ये चीजें हम यहां पर जानेंगे। तो माध्यिका कौन सी चीज होती है, माध्यिका एक लाइन होती है जो कि आपके एक vertex से डाली जाती है और अपोजिट साइड को ये दो बराबर भागों में बांट देती है, यानी कि ये और ये आपका बराबर हो जाएगा। तो ये आपकी माध्यिका होती है। अब ये माध्यिका आपकी हो गई ए डी, ये आपकी माध्यिका हो गई ए डी। ये इसको दो बराबर भागों में बांटती है। और एक और चीज याद रखने वाली कि जब इसने इसको दो बराबर भागों में बांटा तो इस दोनों एरिया को भी बराबर भागों में बांट दिया। छोटी सी चीज मैं यहां पर आपको लिख के दिखा देता हूं। जैसे मान लिया आपके पास ये triangle है और ये मान लीजिए कि इसकी हाइट आपकी कितनी है, इसकी हाइट आपकी एच है। अब आपका क्या दिया हुआ है, आपका बेस दिया हुआ है यहां पर टू बी, ठीक है, बेस हो गया टू बी। अब जब ये माध्यिका यहां से डाली गई तो इसने इसको बराबर भागों में बांटा, यानी कि ये भी अब आपका बी रह गया और ये भी अब आपका बी हो गया। अब जब आपको पता है कि एरिया ऑफ triangle निकलता है one upon two base into height से, तो अब आप जब देखेंगे कि इसका एरिया कितना हो जाएगा, यही हो जाएगा, इसका एरिया भी यही हो जाएगा, यानी कि एक माध्यिका आपके triangle के दो भागों को दो बराबर क्षेत्रों में बांट देती है। तो median को आप ये ध्यान रखेंगे कि median एक तो अपोजिट साइड को दो बराबर भागों में बांटती है और दूसरा उस उस जो triangle अलग-अलग बनेंगे उनके क्षेत्रों को भी बराबर भागों में बांट देगी। ये हमने पहली median डाल दी। अब हमने यहां से डाली median, यहां से हमने एक और median डाल दी, तो ये median डाली तो ये वाली साइड आपकी इसके बराबर हो जाएगी A B C D E, इसको हमने मान लिया बी ई। अब हमने यहाँ से एक और median डाली तो ये जब हमने median डाली तो ये आपकी हो गई सी एफ और ये वाली साइड आपकी यहाँ पर इसके बराबर हो गई। थोड़ी सी अलग दिख रही है लेकिन आप मान के चलेंगे कि ये वाली साइड आपकी इसके बराबर है। अब जब आपने तीनों मीडियंस, तीनों माध्यिकाएँ डाल ली, उसके बाद क्या होता है, जब जिस पॉइंट पर ये इंटरसेक्ट करती हैं वह आपका क्या कहलाता है, वह आपका कहलाता है centroid यानी कि केंद्रक। तो केंद्रक आपका क्या निकल कर आया, केंद्रक आपका निकल कर आया कि एक triangle में तीन median हमने डाली और तीनों median का जो इंटरसेक्शन पॉइंट होगा वो आपका केंद्रक होगा। तो यहाँ पर मैंने आपको median यानी कि माध्यिका और आपको केंद्रक के बारे में यहाँ पर बता दिया। अब इसकी कुछ अलग-अलग प्रॉपर्टीज होती हैं। अब आपको यहाँ पर क्या देखना है कि आपका सबसे पहले तो यहाँ पर हो जाएगा क्या, बीडी बराबर डीसी है, एई बराबर ईसी है, एएफ बराबर आपका एफबी है। तो ये तो तीनों आपकी बराबर बढ़ गई, एडी, बीई और सीएफ आपकी मीडियंस हैं। ये चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। अब जो आपका यहाँ पर नेक्स्ट हो जाएगा, आपको यहाँ पर देखना है, हमने इस केंद्रक को मान लिया कि केंद्रक आपका यहाँ पर जी है, तो इसकी जो प्रॉपर्टी है वो आपकी प्रॉपर्टी क्या है कि केंद्रक यहाँ पर जो ये लाइन बटेगी ए जी बाय जी डी, उसके बाद बी जी बाय जी ई, उसके बाद आपका यहाँ पर सी जी बाय जी एफ, ये हमेशा आपकी टू इज टू वन में आपका यहाँ पर बट जाएगा। यानी कि इसका और इसका रेशियो आपका टू इज टू वन का होगा, इसका और इसका आपका टू इज टू वन का होगा और इसका और इसका भी आपका टू इज टू वन का यहाँ पर हो जाएगा। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, अब जब आपके यहाँ पर तीनों median डल गए और यहाँ पर आपका केंद्रक आ गया, अब आपके यहाँ पर छह triangle बनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छह। तो अब ये आपके छह के छह triangle का एरिया बराबर होगा, माना इसका वन है, इसका भी वन होगा, इसका भी वन होगा, इसका भी वन होगा, इसका भी वन होगा और इसका भी वन होगा। यानी कि कभी भी आपको अगर इस तरीके से दे दिया जाए कि पूरे triangle का एरिया आपका अगर 36 है तो सिर्फ आपको यहाँ इनमें से किसी पार्ट का एरिया निकालना है तो वो एक पार्ट का 6 हो जाएगा, दो का 12 हो जाएगा, तीन का आपका 18 हो जाएगा। इस तरीके से आपसे जो जो एरिया पूछा जाए, किसी पार्ट का पूछा जाए, उसको आप यहाँ पर निकाल देंगे। तो ये छोटी छोटी प्रॉपर्टीज हैं केंद्रक की, और कुछ प्रॉपर्टीज अभी हम आगे पढ़ेंगे। नेक्स्ट अब आप देखिए यहाँ पर जो यहाँ पर आपको दिया हुआ है, ये आपका एफ ई मैंने यहाँ पर जोड़ दिया, ई डी यहाँ पर जोड़ दिया और एफ डी यहाँ पर मैंने जोड़ दिया। अब ये हमने यहाँ पर केंद्रक ओ लिया, यहाँ पर मैंने एक पॉइंट ले लिया जी। अब आप देखेंगे कि यहाँ पर जो मैंने आपको बताया था, यहाँ पर ये केंद्रक है, ये मैंने यहाँ पर इसको केंद्रक को ओ ले लिया, जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि केंद्रक यहाँ पर ओ है। अब ये पूरी साइड ए डी यहाँ पर ए ओ और ओ डी, ए ओ और ओ डी यहाँ पर टू इज टू वन में बट जाती है। वहीं जब हम इसको क्या करते हैं, दो मिड पॉइंट के जो एक लाइन सेगमेंट जोड़ देती है, तो यहाँ पर आपका एक और पॉइंट आ गया जिसको मैंने जी नाम यहाँ पर दे दिया। अब नेक्स्ट जो आपका हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, ए जी ओवर जी ओ, यानी कि ए जी ओवर जी ओ आपका कितना हो जाएगा, थ्री इज टू वन। उसी तरीके से सी ओ, और यहाँ पर एक और पॉइंट लेना पड़ेगा जी एच, तो C H over H O आपका थ्री इज टू वन हो जाएगा। यहाँ पर अगर मैं ले लेता हूं इसको, यहां पर मैंने ले लिया आई, तो B I over I O आपका थ्री रेशियो वन यहां पर हो जाएगा। तो ये वाली चीज भी आपको यहां पर ध्यान रखनी है। अब नेक्स्ट आपको दिखाया मैंने कि ये जब centroid यहां पर बना और छह triangle बने तो छह के छह triangle का एरिया बराबर हो गया। अब यहां पर आप और triangle देखेंगे, जब मैंने इस लाइन को जोड़ा तो यहां पर एक triangle आपका बनकर आया, कौन सा, triangle एफ ओ ई। अब ये triangle आपका कितना हो जाएगा, ये triangle आपका one upon twelve triangle A B C के बराबर हो जाएगा। यानी कि एफ ओ ई का एरिया जो होगा आपका one upon twelve triangle A B C के बराबर यहां पर हो जाएगा। तो ये चीजें थी रेशियो ऑफ साइड के बारे में और triangle के एरियाज के बारे में, किस किस तरीके से कितने triangle आपके मीडियंस के मीडियंस काटने के बाद बन जाते हैं और उनका एरिया कितने पार्ट में डिवाइड हो जाता है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी पढ़ेंगे अभी हम median की, कि median की क्या प्रॉपर्टीज है। तो दोस्तों नेक्स्ट अब पढ़ेंगे median की प्रॉपर्टी। तो median की प्रॉपर्टी यहां पर किस तरीके से होती है, सबसे पहले मैंने बना लिया एक triangle, ये हमारा एक triangle है ए बी सी, इसमें ये median D A D B E और ये आपका यहाँ पर सी एफ, तीन मैंने median डाल दी। अब आपको यहाँ पर मैंने क्या किया, इस साइड का नाम मैंने यहाँ पर दे दिया ए, इसका दे दिया बी और इसका दे दिया सी।
अब आपको अगर तीनों साइड्स triangle की दी हो तो आपको median की लेंथ किस तरीके से निकालनी है। अब आप यहां पर क्या करेंगे, आपको दिया हुआ है एडी, बीई और सीएफ आर मीडियंस, तीनों ये आपकी median होनी चाहिए। और median क्या होती है, जो अपोजिट साइड को दो बराबर भागों में बांट देती है। सबसे पहले मैं अगर एडी की बात करूं तो एडी निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको करा वन बाय टू, अंडर रूट मैंने लिया। अब एडी मुझे निकालना है, यानी कि ये वाली लाइन मुझे निकालनी है, ये वाली median निकालनी है, तो इसकी मैंने एडजेसेंट साइड्स ले ली। किस तरीके से ली जाएंगी, टू बी का square प्लस टू सी का square माइनस ए का square, और एडी की लेंथ आपकी यहां पर निकलकर आ जाएगी। नेक्स्ट अगर मैं बात करता हूं बीई कैसे निकलेगा, तो सेम आपका यहां पर किस तरीके से हो जाता है, ये निकालना है, यानी कि ये वाली साइड्स हमें लेकर चलनी है एक साथ, तो टू ए का square प्लस टू बी का square, टू सी का square माइनस बी का square. नेक्स्ट अगर सी एफ निकालनी हो तो one by two under root C F निकालने के लिए टू ए का square प्लस टू बी का square माइनस सी का square. तो ये आपकी अगर triangle की साइड्स दी हो तो median निकालने का फॉर्मूला आपका यहां पर इस तरीके से हो जाता है। नेक्स्ट आपका क्या हो जाएगा, आपने यहां पर लिया four A D plus B E plus C F equals to आपका हो जाएगा three A B square plus B C square plus C A square. तो ये प्रॉपर्टी भी आपको यहां पर ध्यान रखनी है। ये कुछ प्रॉपर्टीज हैं जो कि आपको मीडियंस के लिए ध्यान रखनी है। अब नेक्स्ट आपका क्या हो जाएगा, अब नेक्स्ट आपका ये हो जाएगा कि आपने यहां पर बनाया triangle, आपने triangle बना दिया, तो आपका triangle किस तरीके से यहां पर बनेगा, फोर आपका यहां पर कितना हो जाएगा, four area of triangle made by medians equals to three area of triangle made by side. आपको यहां पर तीन median दी हुई है जिनसे एक triangle बनाया जा सकता है, जिनकी लेंथ को लेकर आप एक triangle बनाएंगे, और आपको triangle की साइड्स दी हुई हैं, यानी कि आपका जो फोर टाइम्स हो जाएगा area of triangle made by median is equal to three times area of triangle made by side. तो अगर आपको कभी कभार ऐसे दे दिया जाता है, आपको मीडियंस की लेंथ दे दी और आपसे कहा गया अब आपको एरिया ऑफ triangle निकालना है, तो आप उसको क्या करेंगे, four by three into area of triangle made by medians equals to आपका आ जाएगा area of triangle made by sides. तो ये आपका यहाँ पर निकलकर आ जाएगा। इन चीजों को आप देख लीजिए। अब मैं इसको रिमूव करके कुछ और चीजें यहाँ पर लिखूँगा। नेक्स्ट अब हम यहाँ क्या देखेंगे, यहाँ पर मैंने कुछ चीजें लिख दी हैं और इन्हीं को सिर्फ आपको याद रखना है। Four A D plus B plus C F हमेशा ग्रेटर देन होगा three A B plus B C plus C A, यानी कि अगर फोर टाइम्स आप तीनों मीडियंस को जोड़कर लिख देंगे और थ्री टाइम्स ऑफ तीनों साइड्स को जोड़कर लिख देंगे तो आपका हमेशा ज्यादा होगा median वाला। नेक्स्ट यहां पर आपकी ये वाली थ्योरम मैंने लिखी है जिसको अपोलोनियस थ्योरम कहा जाता है और ये बहुत फेमस थ्योरम है किस चीज के लिए, मीडियंस के लिए। तो इसको किस तरीके से आपको याद रखना है, आपको तीनों साइड्स यहां पर दी हुई हैं और यहां से आप जो चाहे यहां पर अगर जिस जो भी चीज मिसिंग है वो आप यहां से निकाल लेंगे। तो अपोलोनियस में क्या होता है, two times of A D square, यानी कि मैं इस triangle को लेकर चला हूं, median मैंने एडी ली है, two times of AD square, तो AD square plus BD square, BD square की जगह <coughs> सॉरी बीडी square की जगह यहां पर डीसी square भी हो सकता था क्योंकि बीडी और डीसी की लेंथ बराबर होगी। तो two times of AD square plus BD square equals to AB का square प्लस आपका एसी का square यहां पर हो जाएगा। तो ये वाली थ्योरम आपको ध्यान रखनी है, मीडियंस के टाइम पे आपको इस वाली थ्योरम का यहां पर यूज करना है। अभी कुछ चीजें और हैं जो हम मीडियंस के बारे में जानेंगे। नेक्स्ट अब आपका यहां पर क्या हो जाएगा, मैंने यहां पर एक triangle लिया, ये मेरा triangle आ गया ए बी सी, ये ए ये बी और ये सी। अब यहां पर क्या करेंगे, यहां पर मैंने बी से एक median डाली बी ई और सी से एक median डाली सी एफ। जब ये median एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटेंगी तो हमारे पास एक रिलेशन आ जाता है। वो रिलेशन आपका किस तरीके से आएगा, आपका यहां पर बनेगा B square plus C square equals to five A square. तो ये वाली बात आपको यहां पर ध्यान रखनी है। और ये कब होगा, जब आपका ये 90 डिग्री पर एक दूसरे को काटेंगे। यानी कि अगर आप वैसे लेकर चलें तो ए बी का square प्लस आपका ए सी का square इक्वल्स टू फाइव, यहां पर बी सी का square आपका हो जाएगा। इस चीज को आप यहां पर ध्यान रखेंगे। जब एक triangle में दो median एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटेंगी तो ये रिलेशन आप यहां पर इस्तेमाल करेंगे। नेक्स्ट एक और रिलेशन है जो कि आपका राइट एंगल triangle में बनकर आता है। नेक्स्ट आपका यहां पर क्या है, मैंने यहां पर लिया एक राइट एंगल triangle, यहां पर मैंने ले लिया।
ए बी सी, यहां पर मैंने डाला ए डी और यहां पर मैंने डाला सी एफ। अब ये दो हमारी मीडियंस हो गई राइट एंगल triangle की। तो यहां पर आपका जो रिलेशन बनकर आता है four A D square plus C F square equals to आपका फाइव ए सी square. ये वाला रिलेशन भी आपको यहां पर ध्यान रखना है। और ये हमारी कुछ रिलेशंस हैं, तो इनको आप यहां पर सिर्फ इसको याद रखेंगे कि राइट एंगल triangle में इस तरीके से आपका एक रिलेशन बनकर आता है। तो ये कुछ रिलेशन है जो कि मीडियंस और centroid की आपकी हो गई। अब इनके कुछ करेंगे क्वेश्चंस और आपका centroid हो जाएगा खत्म। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, if the median drawn on the base of a triangle is half of its base the triangle will be, यानी कि यदि किसी त्रिभुज के आधार पर खींची गई माध्यिका उसके आधार की आधी हो तो त्रिभुज किस प्रकार का होगा। तो यहां पर मैं आपको सीधा सीधा बता दूं, हमने लिया एक राइट एंगल triangle, ये आपका राइट एंगल triangle है, और जब इसके vertex यानी कि यहां से अगर इसको median डालेंगे तो ये वाली और ये वाली और ये वाली साइड आपकी तीनों बराबर हो जाएंगी। कब? जब हम एक 90 डिग्री के vertex से यहां पर लेकर चलेंगे तो आपकी ये median और इसके आधार को आधा करने पर तीनों चीजें यहां पर बराबर हो जाएंगी। तो आपका सही आंसर क्या होगा? राइट एंगल triangle आपका यहां पर सही आंसर होगा। इस चीज को आप यहां पर याद रख सकते हैं। अब दूसरी बात, ये आपकी सरकम रेडियस भी होती है, ये आर, ये आर और ये आर। जब यहां पर आपका डाला जा, यहां पर अगर आपका एक सरकम circle बनाया जाता है तो इसके तीनों vertex को छूने वाला circle यहां पर तैयार होता है। तो ये भी आपकी आर, ये भी आर, ये भी आर, यानी कि ये आपका इसका सेंटर यहां पर हो जाएगा। ये इसका सरकम सेंटर आपका निकल कर आता है। तो ये वाला क्वेश्चन आपको सिर्फ इसको याद रखने के लिए था कि आप इस चीज को याद रखें कि स्टेटमेंट आपकी क्या है। If the median drawn on the base of a triangle is half of its base, then the triangle will be right angle triangle. Next question आपकी स्क्रीन पर, two medians AD and BE of triangle ABC intersect at G at right angle. इस वाली बात को ध्यान रखेंगे कि राइट एंगल पर इंटरसेक्ट कर रही हैं। If AD equals to 9 centimeter and BE equals to 6 centimeter, then the length of BD in centimeter is. अब आपको दिया हुआ है एक triangle, triangle है आपका ए बी सी, ये ए, ये बी और ये सी। दो मीडियंस जो कि आपकी एडी ये हो गई दूसरी आपकी बीई, बीई आपकी ये हो गई, इंटरसेक्ट कर रही है राइट एंगल पर, यानी कि ये चारों एंगल आपके 90 डिग्री के होंगे। नेक्स्ट एडी आपको 9 दिया हुआ है, तो एडी यहां पर मैंने लिख लिया 9। मैंने इनको माना कि इंटरसेक्ट कहां पर कर रही है, ये इंटरसेक्ट कर रही है जी पर। तो मैंने आपको पहले ही बताया था एजी ओवर जीडी आपका हो जाएगा टू इज टू वन। यहां टू इज टू वन यानी कि थ्री की वैल्यू नाइन है, एक की वैल्यू तीन होगी, तो एजी आपका छह हो गया और जीडी आपका तीन हो गया। नेक्स्ट आपको दिया हुआ है बीई सिक्स, यानी कि बीई आपका सिक्स है, तो आपका यहां पर बीजी ओवर जीई कितना हो जाएगा टू इज टू वन। इस तीन की वैल्यू आपकी छह है तो एक की वैल्यू दो, यानी कि बीजी चार आ गया। उसके बाद आपका यहां पर क्या आया, उसके बाद ये आपका कितना आ गया, दो आ गया। अब आप सारी चीजें भूलकर आप एक triangle ले लीजिए। आपने triangle ले लिया, यहां पर जी 90 डिग्री पर लेना है, बी डी यहां पर लेना है, जिसमें आपको बी जी चार दिया हुआ है, ये आपका चार है, बी जी चार हो गया, जी डी आपका तीन है। अब एक छोटी सी बात, यहां पर आपका दिया हुआ है राइट एंगल triangle, और आपका एक ट्रिपलेट यहाँ होता है जो कि तीन चार पांच का होता है, एक साइड तीन एक साइड चार, तो ये बची हुई पांच, और हाइपोटेनस आपकी सबसे बड़ी साइड होती है। तो आसानी से आपने इसको एक राइट एंगल triangle बनाया और आपने अपना आंसर निकाल दिया। तो बीडी आपका पांच सेंटीमीटर यहां पर निकलकर आ गया। तो इतनी आसानी से आपका एक क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। स्टेप बाय स्टेप आपको जो करना था वो आपने यहां पर देख लिया और क्वेश्चन का आंसर फाइव सेंटीमीटर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन वो आपकी स्क्रीन पर, in triangle ABC three sides are five centimetre, four centimetre and two centimetre, find the length of median from the smallest angle vertex. सबसे पहले बनाना पड़ेगा यहां पर एक triangle, ये एक triangle बना लिया, इसको A, इसको B, इसको C, ये पांच, ये चार और ये दो। अब आपको कहा है कि सबसे छोटे कोण वाले शीर्ष से माध्यिका की लंबाई, ये वैसे दिखने में एक सी लग रही है, लेकिन ये टू सेंटीमीटर है, ये फोर सेंटीमीटर है, ये फाइव सेंटीमीटर है। जितनी लंबी साइड होती है उसका अपोजिट vertex का एंगल उतना बड़ा होता है। ये वाली फाइव यानी कि ये एंगल सबसे बड़ा, ये वाली फोर ये एंगल उससे छोटा, ये वाली टू यानी कि ये एंगल सबसे छोटा। अब इस सबसे छोटे एंगल से ही आपको median डालनी है और उस median की लेंथ आपको बतानी है।
ये हमने डी यहाँ पर डाल ली। तो मैंने आपको बताया था कि जब आपको इस तरीके से निकालना हो तो आप क्या करेंगे, A D equals to one upon under root में आपका टू इंटू फोर का square plus two into five का square माइनस टू का square. इसको कर लेते हैं सॉल्व। तो आपका यहाँ पर कितना आएगा, चार चौक सोलह दूनी बत्तीस, पांच पंजे पच्चीस दूनी पचास और माइनस का चार, one by two under root. यहां पर आपके बत्तीस में से चार चले जाएंगे, अट्ठाईस आएगा और अट्ठाईस और बीस आपके अठहत्तर यहां पर हो जाएंगे। अठहत्तर आपके तेरह से जाते हैं, अठहत्तर आपके तेरह से कितनी बार में जाते हैं, तेरह छिंग अठहत्तर। तो यहां पर आपका कुछ निकलने की पॉसिबिलिटी यहां पर दिखाई दे नहीं रही। तो आपका यहां पर कितना हो जाएगा, आपका यहां पर आंसर हो जाएगा यहां पर अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको आंसर कुछ इस तरीके से दिया हुआ है कि आपने यहां पर क्या किया, आप अठहत्तर को तो यहां पर ऐसे ही रखा, अंदर आप इस टू को ले गए और ये फोर हो गया, इसको टू टाइम्स आपने काट दिया तो ये थर्टी नाइन बाय टू यहां पर आ गया और आंसर भी आपका इसी उसमें दिया हुआ है, तो thirty nine by two root centimetre यहां पर आपका आंसर आ जाएगा। तो इस बेस में आप, इस फॉर्म में आपका ऑप्शन दिया हुआ था, तो आपको ऐसे इसका आंसर निकाल लेना है। तो तीन साइड आपको दी हुई थी, एक स्मॉलेस्ट एंगल से आपको median डाल के उस median की साइड आपको निकालनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपकी स्क्रीन पर, in triangle ABC BE, AD and CF are median on AC, BC and AB respectively. AD 10 centimetre, B 6 centimetre, CF 8 centimetre. Find the area of triangle ABC. यहां पर मैंने एक triangle बना दिया ए बी सी, उसके बाद आपको दी हुई है एडी, बीई और सीएफ। अब जो आपको दिया हुआ है एडी आपको दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर, बी आपको कितना दिया हुआ है, बी आपको दिया हुआ है 6 सेंटीमीटर और सीएफ आपको दिया हुआ है 8 सेंटीमीटर। अब आपसे कहा गया है आपको एरिया ऑफ triangle निकालना है। तो मैंने आपको क्या बताया था कि 4 area of triangle made by medians equals to 3 area of triangle by side, यानी कि triangle ABC।
अब मीडियंस आपकी कुछ इस तरीके से दी हुई है कि एक राइट एंगल triangle को फॉर्म करेंगी। ये 10 होगा, इसको 8, इसको 6 या इसको 6, इसको 8, हम किसी भी तरीके से मान लेंगे। तो एक राइट एंगल triangle में आपको बेस और हाइट पता है, तो one upon two eight into six equals to आपका हो गया कितना, 24। तो 24 आपका यहां पर निकल कर आया। तो 4 into twenty four by three equals to del A B C, area of triangle A B C. 3 से इसको काटा 8 बार और डेल ए बी सी आपका 32 सेंटीमीटर square यहां पर निकल कर आ गया। तो ये छोटी सी चीज आपको यहां पर लगानी थी और आपका आंसर यहां पर निकल कर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, triangle ABC is an isosceles triangle with AB बराबर AC and AD is the median to the base BC. If triangle ABC equals to 35 degree then find angle BAD. तो इस क्वेश्चन को कराने से पहले मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं जो यहां पर इस क्वेश्चन में काम आएगी, वो मैं आपको बता दूं। आपने यहां पर लिया कि आपके पास यहां पर एक triangle है, ये आपके पास एक triangle है और ये triangle आपने लिया ए बी सी, तो आपके पास ये एक आइसोसेलेस triangle आपके पास यहां पर है, यानी कि इसमें आपका ए बी बराबर मैंने ए सी लिया, ये इसके बराबर है, तो एंगल बी आपका एंगल सी के बराबर हो जाएगा। उस पर मैंने यहां पर एक median डाल दी जो कि आपकी एडी हो गई, तो एडी यहां पर median है जिससे आपका बीडी बराबर डीसी हो गया। अब मान के चलें कि ये आपका यहां पर परपेंडिकुलर है, एडी आपका परपेंडिकुलर है बीसी पर और ये एडी आपका एंगल बाइसेक्टर भी है, यानी कि आपका एंगल बीएडी बराबर एंगल सीएडी। अब जब ये आपका एक आइसोसेलेस triangle हो और इन चारों चीजों में से कोई भी दो, कोई भी दो चीजें सही हो तो बाकी दो चीजें अपने आप सही हो जाएंगी। तो आइसोसेलेस triangle के लिए इस चीज का आप ध्यान रखेंगे जो हमें क्वेश्चन में यूज करना था। हमें क्वेश्चन में ए बी बराबर बी ए सी यानी कि ये दो साइड बराबर दी हुई थी और ए डी median दिया हुआ था। तो वापस अपने क्वेश्चन पर मैं अगर आ जाऊं तो हमें क्वेश्चन में दिया है एक triangle है ए बी सी, जिसमें एंगल बी 35 है तो ये भी आपका 35 हो जाएगा, क्योंकि ये आपका आइसोसेलेस triangle है और ये आपका median दिया हुआ है, ये इसके बराबर है। यानी कि पहली और दूसरी चीज इसमें खुद दी है, तो तीसरी चीज ये आपका एंगल बाइसेक्टर हो जाएगा। तो अब ये 35 दूनी 70 और 70 हटा दिया 110 आपका यहां पर निकल कर आया एंगल ए। एंगल ए आपका 110 निकल कर आया और आपसे एंगल बी ए डी पूछा है, यानी कि जब ये एंगल बाइसेक्टर है तो ये भी 55 और ये भी 55। तो इस चीज का आप खास ध्यान रखेंगे जब भी आपको आइसोसेलेस triangle दिया हो, तो अगर ये दो चीजें आपकी, इनमें से कोई दो चीजें आपको दी हो तो बाकी दो आपकी अपने आप सही हो जाएंगी। तो एक आइसोसेलेस triangle की प्रॉपर्टी आप इसको यहां पर खास ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, in a triangle ABC G is the centroid of triangle ADB and CF are medians, find the area of quadrilateral AFGE if the area of triangle ABC is 84 centimetre square. सारी चीजें यहां पर लिखने के बाद सीधा आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। ए बी सी एक triangle है, A D B E C F, और ये कहां पर इंटरसेक्ट कर रही है, जी पर। उसके बाद आपसे कहा गया है A F G E, A F G E का एरिया आपको बताना है। मैंने बताया था कि तीनों median मिलने के बाद इस छह triangle को अलग-अलग छह बराबर भागों में बांट देती हैं। तो ये आपका छह का जो इसमें एरिया दिया हुआ है 84 दिया हुआ है, हमें इस दो का पूछा है तो दो का हो जाएगा 84 इंटू टू बाई सिक्स, जो कि आपका निकल के आएगा यहां पर कितना, छह कम छह, छह चौक चौबीस, अट्ठाईस सेंटीमीटर square. तो बस इतना सा आपको करना था और आसानी से आंसर यहां पर निकल कर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, in a triangle ABC G centroid, AG बराबर 15 सेंटीमीटर, बीडी बराबर 7.5 centimetre, where AD is median and find angle BGC. ये मैंने यहां पर एक triangle ले लिया ए बी सी, इसमें मैंने median डाली एडी, उसके बाद एजी यहां पर आपका centroid है, जी यहां पर आपका centroid है, तो ये आपका जी, जिसमें एजी आपको दिया हुआ है 15 सेंटीमीटर, बीडी आपको दिया हुआ है 7.5 सेंटीमीटर। अब आपको पता है कि ये और ये बराबर, यानी कि ये भी 7.5 सेंटीमीटर। उसके बाद आपको बताया ये 15, यानी कि ये भी आपका 7.5 सेंटीमीटर। अब आपने ज्वाइन कर लिया इसको, क्योंकि आपको एंगल बीजीसी ही बताना है।
तो आपको मैंने बताया था कि इस तरीके से कब आपका यहां पर बनकर आएगा कि ये median, ये इस पूरे की median है, यानी कि इस triangle की median होगी, और ये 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 जब आपके बराबर होंगे तो ये आपका राइट एंगल triangle बनकर आ जाएगा। तो सीधा सिंपल सा यहां पर आपका 90 डिग्री ये कोण आपका बनकर आ गया। तो दोस्तों centroid में इतना ही, आपको मैंने कुछ क्वेश्चंस कराए, बाकी क्वेश्चंस आप खुद प्रैक्टिस करेंगे और देखेंगे कि आपको centroid समझ में आया या नहीं आया, और नहीं आया तो दोबारा वीडियो को देखेंगे। तो अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा हो तो आप इस सेशन को लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं और मुझसे जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नीचे दिए बेल बटन को जरूर प्रेस कर दें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।